इस वक्त की बड़ी खबर बता दूं कि बाड़मेर शहर के बीचों बीच जो है चलती गाड़ी में आग लग गई, लेकिन बड़ी कोई हानि है वो नहीं हुई। आसपास के लोगों की जो है सूझबूझ जो है वो यहां पर काम आई है। बता दूं कि एक कार जो है वो चामुंडा चौराहे से होते हुए बाड़मेर शहर के अस्पताल जा रही थी और उसी दरमियान उस कार में जो है वायरिंग शॉर्ट सर्किट हुई और उस कार में से आग की लपटें उठने लगी। उसी पर उसी दरमियान जो है कार का जो चालक है उसने गाड़ी रोक दी और कार से नीचे उतर गया। बताया जा रहा है कार में तीन से चार लोग जो है वो सवार थे, क्योंकि बताया जा रहा है कि जो कार जो चला रहा था उसका नाम नरसिंह है और उसके घर से किसी की तबीयत खराब हो गई थी और उसे लेकर वो अस्पताल की तरफ जा रहा था। और उसी दरमियान जो है द्वारकादास जोशी के मकान के पास जैसे ही उसकी कार पहुंची तो उस कार में से जो है आग की लपटें निकलने लग गई। उसके बाद तुरंत प्रभाव से वो नीचे उतरे और जिसमें गाड़ी में जो सवार लोग थे वो भी नीचे उतरे, लेकिन आसपास के दुकान वालों ने जब ये आग की लपटें निकलती हुई देखी तो वो तुरंत प्रभाव से अपनी दुकानों से कैंपर लेकर भागे और उस कार पर उलेट दिए और उसके बाद जो है पास में जो गीली रेत थी वो भी उस पर उलेट दी, जिससे आग पर तो काबू पाया गया है। लेकिन बता दूं कि यहाँ पर कार में जो वायरिंग शॉर्ट सर्किट हुई है उससे बैटरिया और अंदर का जो सामान है वो यहाँ पर जलकर राख हुआ है। हालांकि कोई जनहानि नहीं हुई है, किसी को कोई चोट नहीं आई है, लेकिन यहाँ पर देखिए ये इस वक्त की बड़ी खबर है कि एक कार जो है वो चलती कार में आग लग गई। आग लगने का कारण जो है वो अभी तक शॉर्ट सर्किट सामने आ रहा है, क्योंकि देखिए किस प्रकार से आग का जो धुआं है वो अभी भी आपकी स्क्रीन पर नजर आ रहा होगा और बैटरिया और जो आसपास का जो प्लास्टिक का जो पार्ट था वो पूरी तरह से जल गया। बताया जा रहा है कि स्विफ्ट गाड़ी में सवार होकर नर्सिंग और नर्सिंग के परिवार के कुछ लोग जो है वो बाड़मेर अस्पताल जा रहे थे, क्योंकि उनके परिवार में किसी की तबीयत जो है वो थोड़ी सुस्त थी और वो दिखाने के लिए अस्पताल जा रहे थे और उसी दरमियान जो है उस कार में जो है आग लग गई और आग लगने के बाद जो है वो तुरंत प्रभाव से जितने भी लोग कार में सवार थे वो नीचे उतर गए। तो आसपास के दुकान वालों ने जब कार की लपटें देखी तो वो तुरंत प्रभाव से कार के पास भागकर पहुंचे और कार का बोनट खोला तो उसके बाद उसके अंदर जो है आग की लपटें निकली थी और उसके अंदर पानी डाला गया, उसके अंदर गीली रेत जो थी वो डाली गई और उससे जो है आग, जैसे आग पर जैसे काबू पाया गया तो लेकिन जैसे कार बीचों बीच रोक दी गई, उसके बाद जो है आसपास में जो ट्रैफिक था वो एक बार जाम हो गया, लेकिन आसपास के लोगों की सूझबूझ यहाँ पर काम में आई है। उन्होंने जो कार जो थी वो ज, ज, बड़ी जो हानि होने वाली थी उसको हानि को जो है यहाँ पर रोक दिया, क्योंकि उन्होंने तुरंत प्रभाव से अपने जो पानी के कैंपर पास में जो रेत और अन्य जो सामान रखा वो उस पर उलेट दिया ताकि आग पर जो है जल्द से जल्द काबू पाया गया है। तो यहाँ पर दुकान वालों के आसपास के जो लोग थे उनकी सूझबूझ जो है वो काम आई है। बता दूं कि बाड़मेर शहर से चौहटन मार्ग पर जाने वाली रोड पर जो है ये चलती कार में जो है आग लगी और उसके बाद आग पर काबू पाया गया है। और यहाँ पर देखिए कार के अंदर के जो प्लास्टिक के पार्ट थे वो जलकर राख हो गए। उसके बाद जो कार में जिसकी तबीयत सुस्त थी उसको है तो टैक्सी की सहायता से जो है बाड़मेर के राजकीय अस्पताल ले जाया गया है, जहां पर उनका इलाज चल रहा है। हालांकि कार में किसी को भी किसी प्रकार की चोट नहीं आई है, ना ही कोई घायल हुआ है, लेकिन उनके घर पर किसी की तबीयत खराब थी और उससे जो है वो अस्पताल लेकर जा रहे थे और उसी दरमियान जो है ये हादसा जो है वो हो गया है। उसमें कार चलती कार में जो है आग लग गई, लेकिन आसपास के लोगों की तुरंत प्रभाव से सूझबूझ जो है वो काम आई और उन्होंने रेत और पानी डालकर आग पर काबू पाया गया है।